हेलो फ्रेंज वेलकम टो माई चैनेल कैसे आप लोग असा करते अच्छे हैं मैं भी अच्छा हूँ तो फ्रेंज आज मैं आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ एल वाल सुटिंग के लिए जो मैंने बनाया हूँ ये देख सकते ये एल वाल है मैं पहले भी साइड इसको द हमारे पेंटर दादा इसमें पेंट कर रहे है ये ग्रे कलर का है इसमें देख सकते वन साइड में अलग दिख रहे है सेकंड साइड में डार्क दिख रहे है एक्चली ये कलर जो है ये सूख गया है फर्स कोट मारा था अभी सेकंड कोट ये फाइनल कोट हो रहा है और ये ब्लू है इसमें देख सकते हैं यह पूरा फाइनल हो चुका है और यह यह भी देख सकते हैं यह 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 लो कलर के हैं यह फाइनल हो गया है यह है प्लाटपॉर्म का यह फ्रंड का हिस्सा है चार इंच का यह दिखाए है जैसा यह सूट करते वक्त यह प्लाटपॉर्म ऐसा दिखेगा और यह शूट मैं चाहिए तो मैं केमरे को प्रण कर के भी आप लोगों को दिखा दे रहा हूं और इसको साइड से दिखा ताओ कैसा बनाया हूं यह देख सकते यह दो डेर का पट्टी है दो डेर का पट्टी से इसका फ्रेम बना दिये है ऐसा चारो तरब से और यह जो प्लाई का थीक है यह देख सकते हैं इसमें गौर से देखेंगे तो यह 12 mm का प्लाई है और इसमें एक चीज यह है इसको नजदिक से दिखाएंगे तो मालूम पड़ेगा वाल के उपर है टैक्सर किया गया है यह टैक्सर बनाया है और प्लाटफॉम प्लेन फिनिस है कि प्लाटफॉम में टैक्सर करेंगे खुछ भी प्रोड़क रखेंगे तो यह प्रोड़क का फिर उसमें दाग आ जाएगा तो यह शूटिंग के लिए है यह एक्चुली बनाया है जुएलरी सूट के लिए तो फ्रेंज देख सकते यह चार वाल बनाया है यह वान टू ट्री फोर देख सकते यह चार बनाये हैं इसके साथ में प्लाटफॉम के उपर जो छोटे-छोटे प्रोड़क रखेंगे इसको टर्निंग के लिए भी चोटा-छोटा एक प्लेट बना लिया है दो पीस किये है तो फ्रेंज आज मैं आप लोगों को दिखाया सुटिंग के लिए जो छोटा वाल बनाया और इसको कैसा बनाया है और इसको कैसा कलर बगेरा जो किये है यह अप लोगों को डिखाया अगर यह वीडियो आप अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सकाइब जरूर कीजिए। कुछ भी पूछना है जरूर मुझे comment box में पूछ सकते हैं okay friends see you by next video